अगर आप अपने pan card में कुछ भी correction करना चाहते हैं, जैसे आपका नाम, आपके पिता का नाम, आपकी जन्मतिथि या आपका signature या आपकी photo, कुछ भी चेंजेस जो आप करना चाहते हैं, अब आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से या लैपटॉप कंप्यूटर से अपने pan card में कुछ भी correction कर सकते हैं, वो भी मात्र एक सौ सात रुपये में। सो आज की इस video में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप अपने घर बैठे किस तरह से pan card में correction कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। pan card में किसी भी तरह का correction करने के लिए आपको एन एस डी एल की इस वेबसाइट पर आ जाना है, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ आने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का एक इंटरफेस नजर आता है। यहाँ पर आपको एप्लीकेंट टाइप यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होता है। इसमें आपको जो तीसरा विकल्प होता है वो सिलेक्ट करना होता है। इसके बाद में कैटेगरी में आप इंडिविजुअल यानी पर्सनल किसी व्यक्ति का कर रहे हैं तो आप इंडिविजुअल सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर टाइटल किसी पुरुष का कर रहे हैं तो श्री करेंगे, महिला जो शादीशुदा नहीं है उसका अगर कर रहे हैं तो कुमारी करेंगे, और जो महिला शादीशुदा उसका कर रहे हैं तो श्रीमती करेंगे। इसका भी आप कर रहे हैं वो सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में जिसका pan card में आप correction करना चाहते हैं, फिलहाल आप जो Name आप रखना चाहते हैं अपने pan card में, यानी जो सही नाम आप करना चाहते हैं वाला जो सरनेम है वो आप यहाँ देंगे। अगर आपका कोई सरनेम नहीं है, सिर्फ फर्स्ट नेम है, तो आप फर्स्ट नेम को ही सरनेम की जगह पर इंटर करेंगे। आपका कोई फर्स्ट नेम है तो यहाँ देंगे, सरनेम है तो यहाँ देंगे, मिडिल नेम है तो आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद में आपकी जो date of birth, अब आप जो correction करना चाहते हैं, यानी जो date of birth आप अब रखना चाहते हैं वाली सही जो date of birth है वो आप यहाँ फिल करेंगे। ईमेल आईडी जो आप, आप लिंक करना चाहते हैं वाली ईमेल आईडी यहाँ पर दे देंगे। मोबाइल नंबर आप जो लिंक करना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर आपको देना होगा। इसके बाद में आपको इस पर यस कर देना है। इसके बाद में आपका pan card नंबर जो है वो pan card नंबर आप यहाँ देंगे। टर्म को एक्सेप्ट करें। इसके बाद में कैप्चा आपको दिखाई दे रहा है, कैप्चा आपको यहाँ फिल करना है, सबमिट पर क्लिक करना है। कैप्चा अगर समझ में नहीं आता तो यहाँ से आप कैप्चा रिफ्रेश भी कर सकते हैं। आपके सामने इस तरह से एक टोकन नंबर जनरेट हो जाएगा, इसे आपको कॉपी कर लेना है। ये वाला टोकन नंबर आपकी ईमेल आईडी पर भी आ गया है। किसी वजह से अगर आप बैक हो जाते हैं, आपका कुछ भी समस्या आ जाती है, तो आप इस टोकन नंबर के जरिए से आप जहां से आपने pan card की प्रोसेस छोड़ी थी वहीं से लॉगिन करके आगे बढ़ सकते हैं। आप continue with PAN card application form का एक विकल्प आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। तो आपके सामने pan card का पूरा फॉर्म खुलकर आ जाता है। यहाँ आने के बाद आपको चार स्टेप कंप्लीट करना होती है। जैसे एक तो हमारी कंप्लीट हो चुकी है, दूसरी स्टेप आपको कंप्लीट करनी है, दूसरी पर हमें इसमें आपको जो दूसरा वाला विकल्प दिखाई दे रहा है आपको ई साइन वाला, इस पर आपको क्लिक कर देना। इसमें आपको किसी भी तरह का कोई हार्ड डॉक्यूमेंट भेजने की ज़रूरत नहीं होती है और आप इसमें अपने मनपसंद का photo signature भी अपलोड कर सकते हैं। पहला वाला विकल्प आप सिलेक्ट करते हैं तो आपके जो आधार कार्ड में photo है वही photo आता है, तो आप इसमें signature नहीं कर पाएंगे। तीसरा विकल्प अगर आप सिलेक्ट करते हैं तो आपको इसके हार्ड कॉपी pan card के ऑफिस में जमा करनी होती है, इसलिए हम दूसरा वाला विकल्प सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ आपको pan card की कितनी फीस लगने वाली है उसकी डिटेल यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप pan card का फिजिकल pan card नहीं चाहते तो आप नो करेंगे, इसमें आपको किसी भी तरह का कोई पेमेंट नहीं देना होगा, लेकिन आपका जो पीवीसी कार्ड है वो घर नहीं आएगा, सिर्फ online ही correction हो जाएगा। फिलहाल अभी हम पीवीसी कार्ड भी लेना चाहते हैं इसलिए इस पर यस करेंगे। हमारा pan card नंबर हमको यहाँ दिखाई देगा।
अब आपके आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट आपको यहाँ पर एंटर करने होंगे। आधार कार्ड के अनुसार आपका क्या नाम है, यानी आधार कार्ड में फिलहाल अभी क्या नाम लिखा हुआ है, जो नाम आप सही कराना चाहते हैं वाला नाम यहाँ देंगे। इसके बाद में आप जो भी चेंजेस आप कराना चाहते हैं, जैसे अगर आप अपने नाम में कुछ चेंजेस कराना चाहते हैं तो इस वाले चेकबॉक्स को टिक लगा देंगे, इससे आपके नाम में correction हो जाएगा। अगर आप नाम correction नहीं कराना चाहते तो इसे सिर्फ खाली छोड़ देंगे। आपके pan card पर क्या नाम प्रिंट होकर आएगा वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप date of birth में कुछ correction करना चाहते हैं तो इस पर टिक लगाएंगे। अगर कुछ भी correction नहीं करना चाहते तो इसको खाली छोड़ देंगे। gender में अगर कुछ correction करना चाहते हैं तो इस पर टिक लगाएंगे और जो अभी आपका gender है वो सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आप gender में भी correction नहीं करना चाहते सिर्फ अपना gender सिलेक्ट करेंगे। photo और साइन ऑटोमेटिकली यहाँ पर होकर आएगा। अब अगर आप पेरेंट्स के Name में कुछ correction करना चाहते हैं, आपके पिता के नाम में कुछ correction करना चाहते हैं तो इस पर टिक लगाएंगे। अगर उसमें कुछ correction नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे खाली छोड़ देंगे और आपके पिता का नाम जो भी है वो पिता का नाम आपको यहाँ पर फिल करना होगा। इसका मतलब है आप जो भी correction करना चाहते हैं उस पर टिक लगाएंगे और वो जान, जानकारी आपको सभी भरना होगी। आप चाहे correction कराएं या नहीं कराएं, लेकिन आप जिस पर भी correction कराना चाहते हैं उस पर सिर्फ आपको टिक लगाना होता है। इसके बाद में नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जितनी भी स्टेप आप करते जाएंगे उनको आपको यहाँ पर सेव और ड्राफ्ट का एक विकल्प दिखाई दे रहा है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी जानकारी यहाँ पर ऑटोमेटिकली सेव होती भी चली जाएगी। आपको बार बार यहाँ पर जैसे किसी वजह से अगर आप बैक हो जाते हैं तो आपको बार बार जानकारी फिल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको एड्रेस देना होता है। अब कम्युनिकेशन एड्रेस, अगर आपका घर का पता है तो आप रेसिडेंट पर क्लिक करेंगे। अब आपका जो एड्रेस है वो एड्रेस आप यहाँ फिल करेंगे। आपके गांव शहर का नाम यहाँ देंगे। आपका कोई पोस्ट ऑफिस लगता है तो वो आप यहाँ पर दे देंगे। आपका जो तालुका सब डिवीजन यानी तहसील वगैरह कुछ है तो यहाँ देंगे। डिस्ट्रिक्ट कौन सा लगता है वो सिलेक्ट करेंगे। कंट्री Name, कंट्री Name आपकी जो इंडिया है, इंडिया आप यहाँ सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में आपका स्टेट यानी आपका कौन सा राज्य लगता है वाला राज्य आप यहाँ सिलेक्ट करेंगे। पिन कोड जो आपका लगता है वो पिन कोड दे देंगे। जिप कोड आप खाली छोड़ देंगे। अगर आप अपना मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस भी अपडेट करना चाहते हो तो इस पर टिक लगा देंगे। इसके बाद में इसमें आपको कंट्री कोड सिलेक्ट करना होता है। कंट्री कोड जिस भी कंट्री में आप रहते हैं, जैसे इंडिया में रहते हैं तो इंडिया सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपकी बाकी जानकारी आ जाती है, आपको इसमें कुछ भी नहीं करना है। अगर आपके पास एक से अधिक pan card है और आप उन्हें सरेंडर करना चाहते हैं यानी उन्हें बंद कराना चाहते हैं तो आप वो pan card की डिटेल इस पर टिक लगाएंगे। pan card नंबर अगर आपके जो भी है वो pan card नंबर यहाँ देंगे। इसके बाद में नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अगर आपका कोई सिर्फ एक ही pan card है जिसमें आप correction कराना चाहते हैं तो इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। नेक्स्ट वाला बटन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। अगले पेज में आपको प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी और प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे। जैसे प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए आप आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं, यहाँ पर आपको आधार कार्ड सिलेक्ट कर लेना है। प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए भी अभी आधार कार्ड वैलिड है, आधार कार्ड पर यहाँ सिलेक्ट करेंगे। इसमें प्रूफ ऑफ बर्थ के लिए जो भी आप प्रूफ ऑफ बर्थ देना चाहते हैं इसमें से सिलेक्ट करेंगे। फिलहाल अभी हम आधार कार्ड सिलेक्ट कर लेते हैं, यानी तीनों में हमने आधार कार्ड सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद में proof of PAN, PAN card की अगर आपके पास फोटोकॉपी है तो आप कॉपी ऑफ पेन करेंगे। अगर आपके पास pan card फोटोकॉपी वगैरह कुछ भी नहीं है तो आप नो डॉक्यूमेंट कर सकते हैं। फिलहाल अभी हमारे पास फोटोकॉपी अवेलेबल है इसलिए हम अपलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप अपलोड नहीं भी करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है।
यहाँ आना है, यहाँ पर आपको सिलेक्ट में पहला वाला जो विकल्प है हिमसेल्फ हर सेल्फ, इसको आपको सिलेक्ट कर लेना, नाम ऑटोमेटिकली आ जाएगा। अब यहाँ पर आप कितने डॉक्यूमेंट इंक्लूड कर रहे हैं, जैसे हमने यहाँ पर एक आधार कार्ड सिलेक्ट किया तीनों के लिए, तो एक हमारा डॉक्यूमेंट आधार कार्ड होगा, दूसरा पैन कार्ड, तो हम यहाँ पर दो, अगर इस तरह से आता है तो आपको यहाँ पर सेव कर देना। इस तरह से हमने दो डॉक्यूमेंट यहाँ पर इंक्लूड किए थे, हमें दो लिख देते हैं। अगर यहाँ पर आप आधार कार्ड के अलावा वोटर कार्ड वगैरह कुछ और अपलोड कर रहे हैं, जितने भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हैं वो डॉक्यूमेंट की संख्या आपको यहाँ पर लिखना होती है। स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, आप जिस जगह से इस पैन कार्ड को अप्लाई कर रहे हैं उस जगह का नाम यहाँ पर लिख देना है। जिस डेट को कर रहे हैं डेट ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएगी। यहाँ पर आपको फ़ोटो अपलोड करना होगा। फ़ोटो आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह का उसका साइज होना चाहिए, पचास के बी से अधिक में आपकी फाइल नहीं होना चाहिए। signature भी अपलोड करना है, signature का भी सेम यही फॉर्मेट है। अब अपलोड करने के लिए प्लस वाला आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो आपका जहाँ पे फोटो रखा हुआ होगा वहाँ से आपको फोटो सेलेक्ट कर लेना है। फिलहाल अभी हमारा फोटो ये है, इस पर हम डबल क्लिक करके इसे ओपन कर लेते हैं। अपलोड का विकल्प दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करके फोटो अपलोड कर देते हैं। फोटो अपलोड कर दिया। इसी तरह से हमको signature अपलोड करना है, उसके प्लस वाला आइकन पर क्लिक करेंगे, जहाँ signature रखा है उस पर क्लिक करके अपलोड कर देंगे। अपलोड वाला विकल्प दिखाई दे रहा है, इस पर हम signature भी अपलोड कर देंगे। अब आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे। जो जो डॉक्यूमेंट आपने ऊपर सिलेक्ट किए होंगे, जैसे हमने आधार कार्ड सिलेक्ट किया था इसलिए हम यहाँ पर आधार कार्ड अपलोड करेंगे। आधार कार्ड में आप पीडीएफ फाइल आप पहले से बनाकर कंप्लीट रख लेंगे, जिसका साइज 300 केबी से अधिक नहीं होना चाहिए। अब जहाँ पर भी आपके आधार कार्ड की फाइल रखी हुई है, प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके आपके आधार कार्ड की फाइल को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना। फिलहाल अभी हमारा आधार कार्ड यहाँ पर है, हम इसे सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद में अपलोड का बटन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना, तो आपका आधार कार्ड सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, आपका आधार कार्ड जो आप UIDAI की वेबसाइट से डाउनलोड करते हैं वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता है। आपको यहाँ पर पासवर्ड वाला आधार कार्ड अपलोड नहीं करना है, बिना पासवर्ड वाला उसका पासवर्ड पहले आपको हटा लेना है, उसके बाद इसे अपलोड करना है। इसके बाद में आपने और एक और जो भी डॉक्यूमेंट वहाँ पर सिलेक्ट किए होंगे, जैसे हमने पैन कार्ड भी वहाँ पर सिलेक्ट किया था, इसलिए हम पैन कार्ड की फोटोकॉपी भी अपलोड करना चाहते हैं। ऐड डॉक्यूमेंट का विकल्प दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करते हैं। अब जहाँ पर भी हमारा पैन कार्ड रखा हुआ हम यहाँ से पैन कार्ड सिलेक्ट कर लेते हैं और पैन कार्ड को भी अपलोड कर देते हैं। सारी फाइल अपलोड कर देने के बाद हमारा सबमिट का एक बटन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है, तो आपका फॉर्म सक्सेसफुल यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। देखिए your application submit please confirm detail, यानी आपका एप्लीकेशन सबमिट कर लिया गया, आप अपनी डिटेल को कंफर्म कर लें। यहाँ पर आपका पैन कार्ड नंबर दिखाई दे रहा है, आप इसे मैच कर लें, कुछ गलत है तो आप अभी भी correction कर सकते हैं। यहाँ पर आपके आधार कार्ड के फर्स्ट के एट डिजिट इंटर करने होंगे, शुरू लास्ट के फोर डिजिट आपने पहले इंटर कर दिए थे, अब यहाँ पर शुरुआत के जो आठ डिजिट है वो इंटर करने होंगे। यहाँ पर आपका नाम आपको दिखाई दे रहा है, आप अपनी सारी डिटेल यहाँ पर एक बार चेक कर लेंगे। अगर कुछ जानकारी गलत लगती है तो आप उसे स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। आपने सारी जानकारी देखने के बाद एक एडिट का बटन आपको दिखाई दे रहा, आप इस पर क्लिक करके वापस से बैक हो जाएंगे। जो भी जानकारी आपको गलत लग रही उस पर आप क्लिक करके उसे सुधार सकते हैं। सारी जानकारी जब आप चेक कर लेंगे, सारी जानकारी आपको सही लगती है तो प्रोसीड वाला एक बटन दिखाई दे रहा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। आपके सामने पेमेंट करने के विकल्प आ जाएंगे। आप पेटीएम के थ्रू पेमेंट करना चाहते हो तो इस पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज आप किसी और मेथड के थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपका जितना पेमेंट लगना है, जैसे एक सौ छः नब्बे पैसे का आपका पेमेंट लगना है, वो आप यहाँ पर देख लेंगे। टर्म को एक्सेप्ट करेंगे, प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करेंगे। एक बार और पे कंफर्म का विकल्प दिखाई दे रहा है, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। जिस भी थ्रू आप पेमेंट करना चाहते हैं पेमेंट के विकल्प यहाँ पर आ जाएंगे। नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे बैंक आ गए, यहाँ पर आप अपनी बैंक भी सिलेक्ट कर सकते हैं। डेबिट कार्ड के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं, क्यूआर कोड के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं, यूपीआई के थ्रू, जिसके भी थ्रू आप पेमेंट करना चाहते हैं पेमेंट कर सकते हैं। अब फिलहाल अभी हम यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर देते हैं। आपकी जो यूपीआई आईडी है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। अगर आप क्यूआर कोड पर क्लिक करते हैं और इसको स्कैन करते हैं तो आप क्यूआर के थ्रू डायरेक्ट भी पेमेंट कर सकते हैं। थोड़ी सी लोडिंग होगी और आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। आपके सामने इस तरह से एक मैसेज लिखा हुआ आएगा। यहाँ पर आपको इस पेज को रिफ्रेश भी नहीं करना है और बैक भी नहीं करना, बस थोड़ा सा आपको वेट करना है। इसके बाद में आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद में आपको डायरेक्ट रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा जो मेन पेज है उसी पर। आपके सामने पेमेंट रिसिप्ट की डिटेल खुलकर आ जाएगी। इसे आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको आधार ऑथेंटिकेशन करना होता है। इसके बाद में आपको ये टर्म को एक्सेप्ट करना है। इसके बाद में ऑथेंटिकेशन का एक विकल्प आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। तो आपके आधार कार्ड का ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुली कर लिया जाएगा। अब आपको ओटीपी ऑथेंटिकेशन करना होगा। इसके लिए आपको एक बार इस पर आपको क्लिक कर देना है। आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ डालना है। इसके बाद में सबमिट पर क्लिक करेंगे। ओटीपी नहीं जाता है तो आप रीजनरेट ओटीपी भी कर सकते हैं। अब आपके pan card को ई साइन करना होता है, इसलिए आप अगला विकल्प में आपको कंटिन्यू विथ ई साइन का विकल्प दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यह आपके आधार कार्ड के साथ ई साइन किया जाता है। यहाँ पर आपको टर्म को एक्सेप्ट कर देना है। इसके बाद में ये आपका जो आधार कार्ड नंबर है, वर्चुअल आईडी नंबर है, वो आपको यहाँ डालना है। आधार कार्ड नंबर यहाँ पर डालने के बाद में सेंड ओटीपी का विकल्प दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक छह अंकों का ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ डालेंगे। इसके बाद में वेरीफाई ओटीपी का विकल्प दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आपका आधार कार्ड वेरीफाई कर लिया जाएगा और आप रीडायरेक्ट करके इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ जो correction के लिए एप्लीकेशन डाला है उसका पीडीएफ फॉर्म यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आपकी सारी जानकारी लिखी हुई है, या फिर आप यहाँ से ओपन करके भी देख सकते हैं। इसमें पासवर्ड प्रोटेक्टेड होती है। पासवर्ड जो आपकी date of birth होती है वो आपको कुछ इस तरह से इस फॉर्मेट में डालनी होती है। जैसे अगर आपकी date of birth ये है तो आपको जब पासवर्ड है, पासवर्ड कुछ इस तरह से बनेगा। ये आपका पासवर्ड यहाँ पर आपको डाल देना है। आपने जो डिटेल फिल की होगी और आपका किस तरह का फॉर्म है, आप पूरी जानकारी यहाँ पर देख सकते हैं। पूरी फॉर्म में आपकी तमाम जानकारी जो आपने अपलोड की है या फिर जो भी लगाई है वो सारी जानकारी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। इसमें जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किए होंगे वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। ये वाली पीडीएफ फाइल आपने जो ईमेल आईडी दी है उस पर भी सेंड कर दी गई, आप वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। लास्ट में आपको एक लॉगआउट का यहाँ पर विकल्प दिखाई दे रहा है, आपके नाम पर यहाँ क्लिक करेंगे, लॉगआउट का विकल्प दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना। तो ये फाइल यहाँ से लॉगआउट हो जाएगी और आपके pan card की एप्लीकेशन सक्सेसफुली pan card के पोर्टल पर दर्ज कर ली गई है। अब आठ से दस दिन में आपके pan card का ई pan card यानी आपने जो correction के लिए दिया था वाला ई pan card आपकी जो ईमेल आईडी आपने दी थी उस पर सेंड कर दिया जाएगा। इसके बाद में 10 से 15 रोज़ में बाई पोस्ट आपके pan card को आपके घर पर सेंड कर दिया जाएगा। जो एड्रेस आपने फिल किया होगा उस एड्रेस पर आपके pan card को आपके घर सेंड कर दिया जाएगा। तो इस तरह से आप अपने घर बैठे अपने pan card में किसी भी तरह का कुछ भी correction कर सकते हैं। आशा करते हैं आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करना ना भूलें। अब भी अगर आपके मन में pan card से रिलेटेड कुछ सवाल है तो आप हमसे comment करके भी पूछ सकते हैं। धन्यवाद।